Group theory को हमने स्टार्ट किया हुआ है। Group Theory में हम प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर सारे के सारे symmetry एलिमेंट्स को डिस्कस कर चुके हैं। मतलब प्लेन ऑफ symmetry क्या होता है, axis of symmetry, proper axis of symmetry, improper axis of symmetry. इसके अलावा हमारे पास रोटेशन एक्सिस क्या होता है, ये सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। अब आज इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आगे हमने बनाना था मल्टीप्लिकेशन टेबल। ये वाली चीज़ें आपकी मल्टीप्लिकेशन टेबल के अंदर यूज़ होंगी। मसलन मैं आपको सिंपल से एग्जांपल दे देता हूँ, सारे के सारे मैं एक्सिस को यहाँ पर लिख लेता हूँ कि आप देख के बता सकते हो कि यहाँ पे कौन सी चीज़ चेंज आई है। ज़रा हमने जो चीज़ें डिस्कस की हैं, सबसे पहली बात एक्सिस ऑफ symmetry, इसके बाद हमारे पास सेकंड नंबर पे आ जाती है plane of symmetry, plane of symmetry, और इसको रिफ्लेक्शन प्लेन भी कहते हैं। और लास्ट वाली चीज़ है हमारे पास इन्वर्जन, इन्वर्जन। अब देखिएगा हमारे पास अगर मैं एक्सिस ऑफ symmetry को अप्लाई करता हूँ, सही, तो क्या होता है, मेरे पास वाटर का मॉलिक्यूल है, ये हमारे पास क्या है, वाटर का मॉलिक्यूल है। अब हमने पता है कि हमारे पास हमेशा आपने ये चीज़ याद रखनी है कि ये वाली चीज़ एक्स एक्सिस होती है, ये वाली चीज़ जी एक्सिस होगी और ये वाली चीज़ हमारे पास वाई एक्सिस है। अगर वाटर के मॉलिक्यूल को मैं यहाँ से पकड़ के इस तरह रोटेट करता हूँ, अब ये देख लो ये कौन सा एक्सिस है, जी एक्सिस है। अगर मैं वाटर के मॉलिक्यूल को जी एक्सिस के अलोंग रोटेट करूँ, किसके, जी एक्सिस के अलोंग रोटेट करूँ, तो हमारे पास ये दोनों की पोजीशन चेंज हो जाएगी। तो ये वाली चीज़ आपकी इस साइड पे चली जाएगी और ये वाली चीज़ आपकी इस साइड पे आ जाएगी। मतलब इसको वन टू दे देता हूँ नाम हाइड्रोजन को। तो असल में हमारे पास जब आप एक्सिस ऑफ रोटेशन अप्लाई करते हो तो जिस एक्सिस के अलोंग आप रोटेशन करवा रहे होते हो वो एक्सिस सेम रहता है, बाकी दोनों एक्सिस चेंज हो जाते हैं। चेक करो यहाँ पे ये वाली चीज़ दोनों एक्सिस क्या हो गए, चेंज हो गए। यही बात मैं यहाँ पे लिखूंगा, टू एक्सिस हमारे पास यहाँ पे बदल जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। क्या होता है, two axis changed and one axis, one axis along which rotation occur, along which rotation occur, जिसके इर्द गिर्द रोटेशन हुई है, rotation, rotation occur is not changed, is not changed, मतलब हमारे पास यहाँ पे वाटर के अंदर सी टू जी है, मतलब इसका मतलब यह है कि आपके पास दो एक्सिस चेंज हो जाएंगे, एक होगा हमारे पास एक्स और एक होगा वाई। सही, अगर मेरे पास तीन एक्सिस हैं एक्स वाई जी, तो इसको अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहते हो सी टू जी एक्सिस में, तो हमारे पास एक्स सेम रहेगा, एक्स माइनस एक्स में चेंज हो जाएगा, वाई माइनस वाई में, और जी आपका सेम रहेगा। जहाँ पे भी दो एक्सिस चेंज हो, याद रखिएगा वहाँ पे हमने एक्सिस ऑफ symmetry को अप्लाई किया है। ये पहली बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आगे हम मल्टीप्लिकेशन टेबल के अंदर यूज करेंगे। इसके बाद सेकंड नंबर पे प्लेन ऑफ symmetry की बात कर लो। सेकंड नंबर हमारे पास क्या है, प्लेन ऑफ symmetry. अब प्लेन ऑफ symmetry का मतलब क्या है, अगर मेरे पास वाटर का मॉलिक्यूल कुछ इस तरह से है, अब देखिए वाटर का मॉलिक्यूल, ये हमारे पास ऑक्सीजन एटम है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन एटम लगे होते हैं, ये बाल्स की तरह के एटम्स होते हैं, ये बात आपने सिंपल सी याद रखनी है। अब देखो हमारे पास जो प्लेन्स हैं, ये देखो हमारे पास इस तरह एक्सिस हैं। अब, अब प्लेन हम जो अप्लाई कर सकते हैं या X Y Y Z Z X हो सकते हैं। ये हमारे पास जी एक्सिस है और ये हमारे पास वाई एक्सिस है। अब देखो अगर मैं वाटर के मॉलिक्यूल को देखो, ये वाटर का मॉलिक्यूल कुछ इस तरह से मैंने बनाया व्हाइट बोर्ड के ऊपर। अगर मैं वाटर के मॉलिक्यूल को यहाँ से कट करता हूँ, किस प्लेन से, इस प्लेन से कट करूँ, देखो ये वाली चीज़ हमारे पास क्या है, एक्स जी, यानी कि अगर मैं सिग्मा एक्स जी लगाऊं, सिग्मा एक्स जी अप्लाई करूं, तो हमारे पास ये वाटर के मॉलिक्यूल दो इक्वल पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाएगा। मसलन मैं आपको बता रहा हूँ कि वाटर का मॉलिक्यूल इस तरह होता है, दरमियान में ऑक्सीजन एटम होता है, ये दो हमारे पास हाइड्रोजन एटम है। मैंने यहाँ पे व्हाइट बोर्ड पे इस तरह बनाया हुआ है। अगर मैं इसको इस तरह कट करता हूँ, ये दो बॉल्स होंगी, ये बॉल दरमियान के अंदर से कट की, ये दो इक्वल पार्ट में, ये भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। और यहाँ पे हमारे पास प्लेन ऑफ symmetry एग्जिस्ट करती है। और ये देख लो हमारे पास मेन एक्सिस, रोटेशन एक्सिस ये वाला है, और हम जो प्लेन डाल रहे हैं वो इसके बिल्कुल पैरेलल है, इसके इसलिए हम इसको सिग्मा वी भी कह सकते हैं, सिग्मा वी। सही, यानी कि यहाँ पे हमने जो प्लेन डाला है वो सिग्मा वर्टिकल है, जो कि हमेशा हॉरिजॉन्टल होता है प्लेन मेन एक्सिस के, ये वाली मेन एक्सिस है। अब हमारे पास जो मेन चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ ना, ये हमारे पास मेन चीज़ है, इसको हम प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर अच्छे तरीके से डिस्कस कर चुके हैं। अब यहाँ पे जब भी आप प्लेन अप्लाई कर, देखो मैंने यहाँ पे X Z, X Z plane यानी इस तरह वाटर के मॉलिक्यूल को कट किया है। अगर मैं वाई जी प्लेन अप्लाई करता हूँ तो वाई जी का मतलब है कि मैं वाटर के मॉलिक्यूल को इस तरह कट कर रहा हूँ ऊपर से नीचे की तरफ। अगर मैं एक्स जी अप्लाई करता हूँ तो इसका मतलब यह है कि मैं वाटर के मॉलिक्यूल को इस तरह कट कर रहा हूँ। तो मैंने सिर्फ और सिर्फ एक्स जी अप्लाई किया। एक्स जी का मतलब क्या है कि मैं वाटर के मॉलिक्यूल को इस तरह कुछ कट कर रहा हूँ। सही है, चंद एक बातें आपने याद रखनी है। सही, अब जब भी प्लेन अप्लाई करोगे टू एक्सिस आर सेम, दो एक्सिस सेम रहेंगी, while one axis is change, one axis is changed, जबकि एक एक्सिस आपकी तब्दील हो जाएगी। मसलन मैंने सिग्मा एक्स जी, मेरे पास एक्स वाई जी है, अगर मैं यहाँ पे सिग्मा एक्स जी अप्लाई कर रहा हूँ तो आपका एक्स भी सेम रहेगा, वाई माइनस वाई में चेंज हो जाएगा और जी आपका सेम रहेगा। तो ये जहाँ पे भी ये वाला काम हो, सिर्फ और सिर्फ आपका एक एक्सिस चेंज हो रहा हो, वहाँ पे हमने प्लेन ऑफ symmetry अप्लाई की होगी, वहाँ पे सिग्मा, सिग्मा को अप्लाई कर रहे होंगे। ये बात आपने अच्छे तरीके से याद रखनी है। अब इसके बाद आ जाओ हमारे पास नेक्स्ट इन्वर्जन। इन्वर्जन तो आपको पता ही है, ये हमने इसी के अंदर डिस्कस कर लिया था। इन्वर्जन की डेफिनेशन यही है जहाँ पे तीनों के तीनों एक्सिस चेंज हो जाएं, all the three axis, three axis are changed, तीनों के तीनों एक्सिस चेंज हो जाते हैं। मसलन अगर हमारे पास कोई एक्स है, वाई है, जी है, एक्स चेंज हो जाएगा माइनस एक्स में, वाई चेंज हो जाएगा माइनस वाई में और जी चेंज हो जाएगा, चेंज हो जाएगा माइनस जी में। जहाँ पर तीनों एक्सिस चेंज हो जाएं वहाँ पे याद रखिएगा इन्वर्जन अप्लाई की है। अब फिर मैं दोबारा अप्लाई, अ, बता देता हूँ, जहाँ पे दो एक्सिस चेंज हो एक्सिस ऑफ symmetry अप्लाई की है, जहाँ पे एक एक्सिस चेंज हो प्लेन ऑफ symmetry अप्लाई की है, जहाँ पे सिर्फ तीनों के तीनों, जहाँ पे तीनों के तीनों एक्सिस चेंज हो याद रखिए वहाँ पे इन्वर्जन अप्लाई किया है। मैं, मैं कहता हूँ सपोज किया मेरे पास एक्स वाई जी है, मैंने कोई ना कोई symmetry एलिमेंट ऑपरेशन अप्लाई किया, ऑपरेशन अप्लाई करने के बाद मेरे पास डिफरेंट तरह के प्रोडक्ट आ रहे हैं। एक मेरे पास आया माइनस एक्स वाई जी, इससे ये वाला बना, इसके बाद एक ये वाला बन गया minus x Y minus Z, इसके बाद एक ये वाला बन गया minus x minus Y minus Z, इसके बाद हमारे पास एक ये बन गया एक्स वाई माइनस जी, इसके बाद मेरे पास एक ये बन गया x minus Y minus Z, इसके बाद मेरे पास एक ऑपरेशन ये बन गया कि minus x Y minus Z, चलो जी ये वाला माइनस एक्स माइनस वाई और जी। अब यहाँ पे मुझे कोई एग्जामिनर पूछ लेता है, मैंने हमारे पास तीन एक्सिस है, यहाँ पे एक्सिस में चेंजिंग आ रही है, आपने सिर्फ देख के बताना है कि यहाँ पे कौन सा ऑपरेशन अप्लाई किया इन तीनों में से। Axis of rotation C operation apply किया है, इसको हम एक्सिस ऑफ रोटेशन को सी एन से अप्लाई रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट कर रहे थे, इन्वर्जन को आई से। आज देखो मैं यहाँ से यहाँ पे गया हूँ, एक एक्सिस में चेंजिंग आ रही है, एक एक्स आपका चेंज हो रहा है, जहाँ पे एक एक्सिस चेंज हो उसको नाम याद रखिएगा, वहाँ पे हम सिग्मा का नाम दे रहे होते हैं। Two axis are remain same, one axis is change, यहाँ पे हमने सिग्मा अप्लाई किया है। अगर यहाँ से हम यहाँ पे जा रहे हैं, दो एक्सिस चेंज हो रहे हैं, जहाँ पे दो एक्सिस चेंज हो वहाँ पे याद रखिएगा हमने सी एन अप्लाई किया है। जहाँ पे तीनों के तीनों एक्सिस चेंज हो याद रखिए वहाँ पे इन्वर्जन, जहाँ पे एक एक्सिस चेंज हो वहाँ पे फिर सिग्मा को हमने अप्लाई किया। अगर कहीं पे फिर दोबारा हमारे पास इन्वर्जन, देखो इन्वर्जन सॉरी इन्वर्जन कह रही है, यहाँ पे देखो कितने एक्सिस चेंज हो रहे हैं, दो एक्सिस चेंज हो रहे हैं, जब दो एक्सिस चेंज हो वहाँ पे सी एन, यहाँ पे कितने एक्सिस चेंज हो रहे हैं दो, वहाँ पे भी हमने रोटेशन अप्लाई किया। बस सिंपल सी बात ये याद रखनी है, जहाँ पे दो एक्सिस चेंज हो रहे हो वहाँ पे हमने रोटेशन को अप्लाई किया है, जहाँ पे तीन एक्सिस चेंज हो रहे हो वहाँ पे इन्वर्जन को अप्लाई किया है। अगर कहीं पे एक एक्सिस चेंज हो रहा है वहाँ पे हमने प्लेन ऑफ symmetry को अप्लाई किया। जहाँ पे जो भी आप अप्लाई करो, देखो अगर हम सी जी पे अप्लाई कर रहे हैं बाकी दोनों के दोनों चेंज हो जाते हैं। यहाँ मैंने आपको बता दिया है, हमने यहाँ पे सी जी के अलोंग रोटेशन करवाई, बाकी जो दो बचे देखो सी जी को सेम रखा, बाकी दोनों को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। तो इसके बाद आप यहाँ पे देख लो वाटर के केस में अगर मैं प्लेन डालता हूँ, प्लेन मैंने डाला सिग्मा एक्स जी, एक्स और जी को मैंने सेम रखा, वाई का साइन चेंज कर दिया। सही, जो आप ऑपरेशन अप्लाई करते हो किसी भी मॉलिक्यूल के ऊपर वो सेम रखना है, बाकी एक्सिस को चेंज कर देना होता है। तो ये सिंपल सी बात याद रखिएगा। यही हमारे पास आज के लेक्चर में, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।